तो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। इस वीडियो में आप देख रहे हैं बाईजूस jharkhand t20 league का जो यहाँ पर थर्टीथ मैच खेला जाने वाला है Singhbhum strikers versus Dhanbad Dynamos के बीच, उसके match preview stats and analysis. तो यहाँ पर मैच की प्रीव्यू शुरू करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि गाइस देखिए, अगर आपको फाइनल टीम्स चाहिए तो आपको हमारे telegram channel को ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप टेलीग्राम पर जाइए, टेलीग्राम पर जाकर target win fantasy के सर्च कीजिए और हमारा जो ऑफिशियल चैनल है 1.6 के प्लस का वाला, वो चैनल आपको ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना है। साथ में अगर आपको लिंक चाहिए तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, तो लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस देर किस बात की, final small league grand league teams के लिए अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। अब मैच की बात करें, कल दोपहर 1 बजे ये मैच खेला जाने वाला है। J S C A international stadium complex Ranchi पर लीग का सारे मैचेस हो रहा है, तो ये मैच भी यहाँ पर होगा। देखिए यहाँ पर वेदर कंडीशन के जो न्यूज है अभी तक, हेवी रेन चांसेस, मतलब, अ, बारिश यहाँ पर होने वाला है और मैच शायद अबैंडन भी हो सकता है या फिर, अ, ओवर कट होके कम ओवर में या मतलब कॉल्ड अप भी हो सकता है, जैसे कि 12 से लेके 16 ओवर में के बीच यहाँ पर मैच हो सकता है या फिर 10 ओवर के मैच भी हो सकते हैं, क्योंकि देखिए, अ, टूर्नामेंट बहुत ही आगे चल के आ गए हैं, तो यहाँ पर, अ, शायद मैच कॉल्ड ऑफ ना हो। अगर थोड़ी सी बारिश हो तो वहाँ पर ओवर कट के कम ओवर के मैच हो सकते हैं या फिर बंद भी हो सकते हैं। तो गाइस पिच रिपोर्ट की बात करें, बैटिंग फ्रेंडली पिच अभी तक रहे हैं, एवरेज स्कोर बनते हैं यहाँ पर 144। लास्ट 5 मैचेस की बात कर लेते हैं, सिंहभूम ने 5 मैच खेल के 2 जीते, धनबाद ने 5 मैच खेल के 3 जीते। और वेन्यू रिकॉर्ड्स बा-, की बात करें इस सीजन का 28 मैच टोटल खेला गया है, 10 बैटिंग फर्स्ट और 17 बैटिंग सेकंड जीते और यहाँ पर एक मैच टाई हो गए थे। तो यहाँ पर आपको टॉस रिपोर्ट के ऊपर उतना ज़्यादा बेस नहीं करना है, क्योंकि देखिए 10-17 उतना ज़्यादा फर्क नहीं है, सिर्फ 7 मैच की बात है। लेकिन आपको थोड़ा सा यहाँ पर जो टीम चेस करेंगे उसके फेवर में टीम बनाना चाहिए। आज के मैच prediction के बारे में बात करें, सिंहभूम की जीतने की चांसेस है 40% और धनबाद की जीतने की चांसेस है 60%। तो आपको थोड़ा सा धनबाद के फेवर में टीम बनाना चाहिए। तो गाइस अभी हम दोनों टीम के probable playing xi with batting order, साथ में यहाँ पर प्लेयर रिसेंट परफॉर्मेंस कैसा है और एक एक प्लेयर्स के बारे में यहाँ पर डिटेल में आपको समझाऊंगा कि कौन से प्लेयर यहाँ पर कैसे खेलते हैं। तो सबसे पहले सिंहभूम की तरफ से बात करें, हिमांशु कुमार ओपनिंग कर सकते हैं आर्यमान सेन के साथ। हिमांशु कुमार की बात कर लेते हैं, देखिए लगभग 20 प्लस एवरेज लेके खेल रहा है। आप इनकी रिसेंट स्कोर यहाँ पर देख सकते हो, 22 26 1 33 22 26 1, तो लगभग 20 प्लस के एवरेज है। मतलब ओपनिंग में आके एक अच्छी इनिंग्स बनाने की हमेशा ही यहाँ पर ट्राई कर रहा है, लेकिन अच्छे स्कोर नहीं बना पा रहा है। तो आप चाहते हो इनको ले सकते हो या फिर ड्रॉप भी कर सकते हो।
आर्यमन सेन सैंतीस छिहत्तर चौदह उनसठ एक इकतीस पंद्रह, मतलब इसका भी एवरेज आप अगर देखें तो तीस प्लस है, तो ये आपके लिए मास्ट पिक रहने वाला है इस मैच पर। नंबर तीन पर रहने वाला है जयप्रकाश राजपूत। देखिए इनिंग्स बिल्डअप करने की कोशिश की थी पहला मैच में, लेकिन उसके बाद लगातार फ्लॉप होते जा रहा है, उतना अच्छा फॉर्म पर नहीं है। तो आप इनको एज ए विकेट कीपर अगर ले रहे हो तो वहाँ पर आपको मेरे हिसाब से लेना नहीं चाहिए, क्योंकि देखिए वन डाउन आके फॉर्म अच्छा नहीं दिखा रहा है, तो इसलिए टीम इनको डिमोट भी कर सकता है और कोई दूसरे प्लेयर्स को यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर भेज सकते हैं। और नंबर चार की बात करें मोहित कुमार, तीस सोलह चौंतीस एक पाँच दस तीन, उसके साथ लगातार छः मैच में तीन मैच विकेटलेस गए और तीन मैच में एक एक करके तीन विकेट निकाला। तो गाइस मोहित कुमार आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकते हैं एज ए ऑलराउंडर, क्योंकि देखिए इनके पास बैटिंग और बॉलिंग दोनों साइड से कंट्रीब्यूट करने के चांसेस रहता है, तो इसलिए ये आपके लिए एक अच्छी पिक्स बन सकते हैं। अब हम नंबर पाँच की बात करेंगे हिमांशु गुप्ता, ग्यारह बीस चौबीस पचास पाँच उनतीस। तो देखिए पाँच जो छः इनिंग्स खेले उनमें से एक फिफ्टी है, दो यहाँ पर, तीन यहाँ पर ट्वेंटी प्लस स्कोर है, तो ये भी आपके लिए थोड़ा सा ठीक ठाक ऑप्शन बन सकते हैं। अगर आपको लगे कि यहाँ पर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होने वाला है तभी आप जाकर हिमांशु गुप्ता को पिक कर सकते हो। रवि यादव देखिए छः दस ग्यारह बत्तीस और पाँच मैच जो खेला वहाँ पर एक एक जीरो दो जीरो चार विकेट निकाला पाँच मैच खेल के। तो इस बालकृष्णा नंबर सात पर आएंगे, कैप्टनसी कर रहे टीम के लिए एक अच्छे ऑलराउंडर है, लेकिन उतना अच्छा बैटिंग में परफॉर्म नहीं कर रहा है। छः मैच खेल के सिर्फ एक मैच पर इकतालीस और तैंतीस रन बनाया और देखिए सात मैच पर बॉलिंग करके पाँच विकेट निकाला। तो ये आपके लिए एक ठीक ठाक ऑप्शन बन बन सकता है, एक एवरेज पिक, मतलब इसको आपको लेना ही है, अच्छी पिक है आपके लिए। मनु कुमार देखिए ये एक प्रॉपर बॉलर है, एक जीरो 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 दो जीरो, मतलब देखिए एक विकेट लेने के बाद तीन मैच लगातार विकेटलेस हो गए, उसके बाद फिर से दो विकेट निकाले और फिर से विकेटलेस गए। तो ये इस मैच में आपके लिए अच्छे कर सकते हैं, क्योंकि देखिए वैसे ही यहाँ पर परफॉर्म कर रहा है कि विकेटलेस जाने के बाद देखिए यहाँ पर विकेटलेस जाने के बाद दो विकेट निकाले, उसके बाद फिर से विकेटलेस गए। नंबर नौ पर आएंगे आशीष कुमार जूनियर, एक एक पाँच मैच में सिर्फ दो विकेट निकाले। सोनू कुमार सिंह, इन्होंने भी पाँच मैच छः मैच खेल के तीन विकेट निकाला, उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है, लेकिन फिर भी आपको एक आध बॉलर को तो लेना ही पड़ेगा। जयप्रकाश यादव तीन मैच खेल के दो विकेट निकाले। तो गाइस अभी देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर सिंहभूम की तरफ से आपके लिए स्मॉल लीग पर मास्ट पिक रहने वाले हैं। हिमांशु कुमार, आर्यमन सेन, मोहित कुमार, हिमांशु गुप्ता, रवि यादव, बालकृष्णा। तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए अच्छे पिक रहने वाले हैं। बाकी बात करें यहाँ पर नीचे आपको यहाँ पर मनु कुमार, आशीष कुमार जूनियर, सनू कुमार सिंह, जयप्रकाश यादव, इन चारों को आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कीजिए या फिर एक डिफरेंशियल पिक्स में आप ले सकते हो इनको। तो गाइस आप दूसरे टीम के बारे में बात करेंगे धनबाद की तरफ से। देखिए प्रकाश मुंडा ओपनिंग कर सकते हैं विकास विशाल के साथ, जो कि कैप्टनसी कर रहा है अपनी टीम के लिए। मुंडा की बात करें तेईस दो बयालीस तेईस तैंतालीस तीस नौ चौबीस, ठीक ठाक स्कोर बना लेते हैं, लगभग पच्चीस प्लस एवरेज लेके खेल रहा है, तो आपके लिए एक अच्छे पिक्स बन सकता है इस मैच पर। विकास विशाल सत्ताईस नौ अट्ठारह जीरो बत्तीस चार चौवालीस इक्यावन चौंसठ, तो इनकी भी बहुत ही अच्छी फॉर्म है, तो ये आपके लिए ओपनिंग करते हुए देखने को मिल सकता है। साथ में अच्छी फॉर्म पर है और बॉलिंग भी करा रहा है। सबसे बड़ी बात जो है, देखिए तीन मैच पर बॉलिंग करके विकेटलेस गए, लेकिन फिर से अगर बॉलिंग मिले तो एक आध विकेट अगर ले जाए तो आपके लिए बहुत ही फायदे हो सकते हैं इस वाले मैच पर। तो गाइस विकास विशाल आपके लिए अच्छे पिक्स, साथ में यहाँ पर कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी बहुत ही अच्छी चॉइस बनने वाले है इस मैच पर। नंबर तीन की बात करें श्रेष्ठ सागर जीरो दो सत्ताईस तैंतीस तीस बयासी, तो इन्होंने भी लगातार चार इनिंग्स पर अच्छे इनिंग्स स्कोर बनाते आ रहा है। देखिए आप लास्ट चार इनिंग्स आप यहाँ पर से देखिए सत्ताईस तैंतीस तीस बयासी, तो यहाँ पर चार इनिंग्स पर बहुत ही अच्छी इनिंग्स खेली, तो इसलिए आपके लिए मस्ट पिक रहने वाला है श्रेष्ठ सागर। अब देखिए दूसरे टीम का जो विकेट कीपर था वो भी नंबर तीन पर थे, यहाँ पर एस सागर जो है ये भी नंबर तीन पर है, तो मेरे हिसाब से आपको एस सागर के साथ ही जाना चाहिए। नंबर चार पर विवेकानंद तिवारी आएंगे, बैटिंग में फ्लॉप चल रहा है, लेकिन बॉलिंग की बात करें लगातार यहाँ पर देखिए नौ मैच पर बॉलिंग मिले, लेकिन विकेट निकाले सिर्फ आठ, तो एवरेज भी आपके लिए, आप चाहे तो इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। विल्फ्रेड बैंक की बात करें देखिए कभी कभी ओपनिंग पर आ सकते हैं, कभी कभी यहाँ पर नंबर दो नंबर दो दो डाउन या फिर तीन डाउन में भी आ सकते हैं। देखिए यहाँ पर थ्री डाउन दिखा रहा है विल्फ्रेड बैंक तेरह पच्चीस चौदह एक इक्कीस पंद्रह अट्ठारह, उतना अच्छा स्कोर नहीं कर रहा है, कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है, तो आपके लिए ये अच्छा पिक नहीं है। कुमार अंकित इनकी बात करें तीन जीरो आठ दो अठारह दस और उनतालीस सैंतीस, पहले देखिए छः इनिंग्स में लगातार फ्लॉप, उसी के बाद लास्ट दो इनिंग्स पर उनतालीस और सैंतीस रन, तो अच्छे एक साइन है कि प्लेयर फॉर्म पर आ गए हैं। अगर टॉप बड़ा थोड़ा सा फ्लॉप गए तो यहाँ पर वो आके अच्छी इनिंग्स खेल सकते हैं। सात नंबर की बात करें देखिए युवराज कुमार आपके लिए एक अच्छे वाइस कैप्टन के चॉइस बन सकते हैं इस वाले मैच पर। एक जीरो दो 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 जीरो जीरो एक विकेट निकाला, मतलब हर एक मैच में एक विकेट लेने का इनका एवरेज है। साथ देखिए बैटिंग में उतना अच्छा नहीं गए, तीन पाँच जी नौ जीरो जीरो। देखिए नंबर सात पर आ रहा है, एज ए बॉलिंग ऑलराउंडर खेलेंगे, उतना अच्छा स्कोर नहीं बना पा रहा है, लेकिन हर एक मैच में लगभग विकेट निकल रहा है। प्रतीक रंजन देखिए एक प्रॉपर बॉलर की जगह खेलेंगे, दो जीरो तीन एक दो जीरो एक जीरो, मतलब इनके पास भी विकेट लेने की एबिलिटी है, तो ये भी आपके टीम के लिए अच्छे पिक्स रहने वाला है, हमारे टीम पर भी रहेगा। सीट कुमार बॉलिंग नहीं मिल रहा है इनको, तो नंबर नौ पर आके आप एक बैट्समैन को नहीं पिक कर सकते क्योंकि उनके पास उतना ज़्यादा एबिलिटी भी नहीं रहते हैं। अमित कुमार देखिए जीरो जीरो एक दो चार मैच पर तीन विकेट। रौनक कुमार एक जीरो जीरो दो एक पाँच मैच खेल के इन्होंने भी चार विकेट निकाला, तो आपके लिए एक थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। तो गाइस अभी देख लीजिए धनबाद की तरफ से कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर मास्ट पिक रहने चाहिए? प्रकाश मुंडा, विकास विशाल, श्रेष्ठ सागर, युवराज कुमार, प्रतीक रंजन, ये गई पाँच। और यहाँ पर बात करें रौनक कुमार, तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। और गाइस देखिए यहाँ पर बेंच पर जो जो प्लेयर रहेगा उसका भी स्टेट्स हमने यहाँ पर दे के रखा है। आप चाहे तो इनमें से किसी भी प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो अगर खेले तो, और उनकी स्टैट्स भी आप यहाँ पर आके दे सक, देख सकते हो। मतलब लाइनअप के बाद अगर कोई नया प्लेयर खेल जाए तो आप उनकी स्टैट्स भी यहाँ पर आके वीडियो में आके देख सकते हो। तो गाइस स्मॉल लीग की कैप्टनसी और वाइस कैप्टन की चॉइस के बारे में बात करें, श्रेष्ठ सागर, विकास विशाल, बालकृष्णा, प्रकाश कुमार मुंडा, ये चार प्लेयर्स आपके लिए बाय डिफॉल्ट स्मॉल लीग का कैप्टनसी और वाइस कैप्टन के ऑप्शन पर रहेंगे, क्योंकि प्लेयर बहुत अच्छा है, हर एक मैच में लगातार परफॉर्मेंस कर रहा है, तो ये प्लेयर्स आपके लिए डिफॉल्ट कैप्टनसी और वाइस कैप्टन चॉइस रहने वाले हैं। और ग्रैंड लीग पिक्स की बात करें, रवि यादव, विवेकानंद तिवारी, सनु कुमार सिंह, अमित कुमार, मनु कुमार, ये पांच प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग पर बहुत ही अच्छी चॉइस रहने वाले हैं। आप अगर चाहो तो इनमें से दो से तीन प्लेयर्स को बीस टीम में से, बीस ग्रैंड लीग की टीम बात कर रहा हूँ, तो बीस टीम में से रोटेशन करके पिक कर सकते हो, या फिर इन, इन पांच प्लेयर में से किसी दो को आप हर एक टीम पर अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाकर कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बना सकते हो ग्रैंड लीग पर, आपके लिए वो भी अच्छा रहने वाला है। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स और एनालिसिस की बात। अभी चलते हैं ड्रीम इलेवन की तरफ, वहाँ पर हमने एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर टॉस के बाद, लाइनअप के बाद। तो गाइस यहाँ पर विकेट कीपरिंग सेक्शन की बात करें, श्रेष्ठ सागर जो कि बिल्कुल सेफ ऑप्शन हमारे टीम पर रहने वाला है और मस्ट पिक रहने वाला है। आप इनकी सिलेक्शन भी देख, देख सकते हो कि 95.72% लोगों ने इनको पिक करके रखा है। और प्रकाश राज जो है इनको आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कीजिए एक हाथ टीम पर। बैटिंग की बात करें, आर्यमन सेन रहेगा, विकास विशाल, उसी के साथ हमारे टीम पर एक डिफेंशियल पिक्स पर रहने वाला है पी मुंडा के साथ देखिए विल्फ्रेड बेंग। तो ये चार प्लेयर्स फिलहाल हमारी टीम पर रहेगा। देखिए विल्फ्रेड बेंग अगर बहुत ही नीचे दिखा रहे थे तब हम इनको नहीं पिक करेंगे, क्योंकि देखिए अगर थोड़ा सा ऊपर आए टू डाउन या फिर मैक्सिमम थ्री डाउन आए तब हम इनको पिक करेंगे। अगर इनकी ऑर्डर छः या सात नंबर पर आ जाए तो हम इनको नहीं पिक करेंगे। तो गाइस देख लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ से बालकृष्णा, एम कुमार, उसके साथ रहने वाले युवराज कुमार। अभी बात करें बॉलिंग ऑप्शन की, एस कुमार सिंह, पी रंजन और उसके साथ रहने वाले मनु कुमार। तो हम थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंशियल पिक्स को लिया, लेकिन फाइनल टीम पर कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम पर रहेगा वो आपको टेलीग्राम पर ही पता लगेगा टॉस के बाद, लाइनअप के बाद। तो गाइस अभी हमारे टीम का कैप्टन रहने वाले हैं बालकृष्णा, उसके साथ वाइस कैप्टन के ऑप्शन पर रहेंगे या तो युवराज कुमार या फिर विकास विशाल। तो हम जाएंगे यहाँ पर विशाल के साथ सेफ वाइस कैप्टन के ऑप्शन पर। आप चाहते हो यहाँ पर एस सागर को भी बना सकते हो, वो भी आपके लिए अच्छा रहने वाला है। अभी सेव करके आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो गाइस देखिए यहाँ पर श्रेष्ठ सागर जो है विकेट कीपरिंग सेक्शन पर, आप दूसरे जो विकेट कीपर है प्रकाश राज, उनको आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कीजिए। आर्यमन सेन, विल्फ्रेड ब्रेंग, विकास विशाल, प्रकाश कुमार मुंडा, ये चार प्लेयर्स रहने वाले हैं बैटिंग में। और ऑलराउंडर सेक्शन की बात कर लेते हैं, एम कुमार, बालकृष्णा, युवराज कुमार, तीन प्लेयर्स रहने वाले हैं ऑलराउंडर्स में। और बॉलर ऑप्शन की बात करें, मनु कुमार, एस कुमार सिंह और पी रंजन, और हमारे टीम का जो सेफ कैप्टन है वो है बी कृष्णा, बालकृष्णा और वी विशाल वाइस कैप्टन रहने वाले। तो आप ग्रैंड लीग पर देखिए यहाँ पर Wilfred Breng, P Munda, S N, M Kumar, यहाँ पर मनु कुमार और पी रंजन, इन छः प्लेयर के साथ ट्राई कर सकते हो। आपके लिए हर एक प्लेयर यहाँ पर अच्छा और डिफेंशियल रहने वाला है। अगर थोड़ा सा अच्छा कुछ कर जाए तो आपको G L one sided win करवा सकते हैं। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर टॉस के बाद, लाइनअप के बाद। तो टॉस के बाद आपको वहाँ पर टेलीग्राम पर फाइनल स्मॉल लीग टीम के साथ साथ चार से लेकर छः तक ग्रैंड लीग की टीम्स मिल जाएगी, जहाँ से सजेशन लेके आप खुद की अच्छे अच्छे बीस कॉम्बिनेशन बना सकते हो और ग्रैंड लीग विन कर सकते हो। तो गाइस अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कीजिए। अगर आपको वीडियो यहाँ पर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक पहले मिल जाए। और गाइस एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।